हेलो दोस्त मैं आरपी सुकल चंद्रा इंस्टिट्यूट के यूटूब चैनल पर आप सब का स्वागत करता हूँ आज मैं TGT पाठिक्रम के प्रथम व्याख्यान के रूप में हिंदी वर्णमाला को लेकर उपस्चित हुआ हूँ चले आएए दोस्तों हम सब लोग मिलकर हिंदी वर्णमाला का अध्यन करते हैं यह सभी लोग जानते हैं यह TGT का पाठिक्रम है थोड़ा सा पाठिक्रम को बेहतर तरीके से बनाने का प्रयास किया गया है और मैं पूरा विश्वास और आशा करता हूँ कि आप सब को इसमें सफलता मिलेगी चले ठीक है हम सब लोग आज TGT पहली बात तो हमको ध्यान देना है हम किस चीद के लिए पढ़ रहे हैं पहला प्रश्ण हमारे मन में है कि TGT और PGT के अध्येन को हम लोग लेकर उपस्थित हुए है लेकिन सबसे पहली बात है कि TGT और PGT में जो आपके प्रश्ण है वर्णमाला के या व्याकरण के व्याकरण के प्रश्णों में विसेस अंतर नहीं पाया जाता है और खास करके आज में लेकर उपस्थित हुआ हूँ वर्णमाला को तो चले हम लोग मिलकर के सबसे पहले वर्णमाला को लेकर जानते हैं कि वर्णमाला है क्या वर्णमाला का मतलब है कि वर्णों की एक माला बना दी जाए क्या बना दी जाए वरणों की एक माला बना दी जाए जैसे हम किसी एक माला का निर्माड करते हैं तो हमारी ये सबसे पहली प्रात्मिक्ता होती है कि हमारी माला सुन्दर कैसे बने किस पुस्प के बाद किस कली के बाद कौन सी कली लगाई जाए जैसे वह माला हमारी अच्छ है 52 आब इनको एक ब्यावश्थित समुह में रख दिया जाए तो यह वर्ण क्या कहलाएंगे वर्ण माला लेकिन मित्रों आज हम सब लोग हिंदी वर्ण माला में सभी वर्णों की संख्या तो बावन मानते हैं लेकिन अपनी अध्यायन की सुविधा के लिए हमने इनको दो वर्गों में वर्गे गृत किया यह वर्ग होगा पहला श्वर और दूसरा होता है व्यंजन तो स्वर अपने आप में पूर्ण होते हैं और व्यंजन अपने आप में पूर्ण होते हैं पहला प्रश्ण हमारा ये है कि स्वर जो होंगे ये क्या कहलाएंगे और व्यंजन क्या कहलाएंगे तो सबसे पहली बात क्या होते है कि स्वर अपने आप में पूर्ण होंगे और ब्यांजन अपने आप में अपूर्ण होते हैं चले देखते हैं कैसे इनकों पूर्ण करें तो जिन वर्णों का उचारण हम स्वतंत्र रूप से करते हैं वह वर्ण स्वर्वर्ण कहलाते हैं अर्थात इनकी उचारण करने में किसी अन्य वर्ण की आवश्यक्ता नहीं लेनी पड़ती है लेकिन भ्यंजन हमेशा अपूर्ण होते हैं और ब्यंजन का सुद्ध रूप अगर पूछा जाए तो किसी भी ब्यंजन के नीचे जो तिरची रेका लगी होते हैं जिसे हम हलंत बोलते हैं यह ब्यंजन का सुद्ध रूप होगा अब जब हम इसी में कोई स्वर जोड देते हैं तो यह हमको दिखाई देने लगता है को लेकिन अब हमको ध्यान यह देना है कि व्यंजन अपने आप में कैसे अपूर्ण होते हैं इनको पूर्ण कैसे किया जाए कोई भी व्यंजन हो में त्रध्यान रखिएगा व्यंजन चाहे जो हो लेकिन उसमें जो भी मात्रा हम चाहेंगे वह मात्रा हम लगा सकते हैं जैसे मान लिजे काव में आ की मात्रा जब लग जाती है तो ये काव बन जाती है लेकिन अगर मात्रा हम यहां पर बड़ा की लगा दे तो यह वर्ण हमारा क्या बन जाता है कौफ यद इसमें हम छोटी की मात्रा लगा दे तो की हो जाता है और बड़ी की मात्रा लगा दे तो क्या हो जाता है की हो जाएगा तो जब ब्यंजन अपने आप में पूर्ण होते हैं इन्हें हम स्वर की सहायता से पूर्ण करते हैं इसलिए ब्यंजन का सुद्ध रूप हमेशा क्या होगा हालन्त वाला होगा चलिए मित्रों आगे चलते हैं अब हमारे मन में यह प्रस्ण बनता है कि हिंदी वर्ण माला में सभी वर्णों की संख्या तो बावन है लेकिन हमने अध्येन की सुविधा के लिए ने दो वर्गों में वर्गी क्रित किया पहला वर्ग होगा स्वर और दूसरा होगा ब्यंजन तो जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जाए वह क्या कहलेंगे स्वर और जिनका उच्चारण स्वर की सहायता से किया जाए वह ब्यंजन कहलेंगे लेकिन सभी वरणों की संख्या अगर पूछी जाए तो 52 लेकिन अगर प्रश्ण किया जाए कि हिंदी वरण माला में सभी सुरू की संख्या कितनी है तो आपका उत्तर कितना होगा मित्रो 13 अगर बावन में से 13 निकाल दिया जाए तो बचते हैं 49 यह सभी व्यंजनों की संख्या होते हैं अब प्रश्ण बनता है हम स्वर किसे कहते हैं तो जिनवरणों का उचारण हम स्वतंत्रा रूप से करते हैं इनके उचारण में किसी अन्यवरण की आवश्चता ना पड़े वो यह वरण स्वरवरण कहलाते हैं लेकिन अब हमको इन्हें अध्येन करने के लिए कितने वरगों में वरगी करित करके हम इनको सरल से सरल रूप में प्रस्तुत करने का प्रयास करते हैं चलिया यह मित्रों देखते हैं पहला अध्यन करने का तरीका ये है कि हम यह जाने के स्वरू की संख्या कितनी है दूसरा प्रश्न बनता है किसमें मात्राइं कितनी होती तीसरा प्रश्न बनता है इनके भेव कितने और चौथा प्रश्न है किस वर्ण का उच्चारन स्थान क्या है और अगला प्रश्न बनता है कि जब हम इनका प्रियोग इन सुरू का प्रियोग किसी सब्द में कर देते हैं तो उस सब्द में जो मात्रा अंत्र में लगी होते हैं उस मात्रा को क्या कहते हैं चलिए मित्रों इस बार हम देखते हैं अगर आपसे प्रश्ण पूछा जाए कि हिंदी वर्ण माला में सब ही सोरू की संख्या कितनी होगी तो आपका उत्तर होगा तेरा अगर यह पूछा जाए कि हिंदी वर्ण माला में सोरू की संख्या कितनी होगी तो आपका उत्तर होगा ग्यारा यहां से दो प्रश्ण बनते हैं यह दि प्रश्ण यह पूछा जाए कि हिंदी वर्ण माला में स्वरूं की संख्या कितनी होगी यह आप से पूछा जाए कि स्वरूं की संख्या कितनी होगी तो आपका उत्तर हमेशा क्या हो जाएगा ग्यारा लेकिन अब इन 11 सोरों को हम अध्येन की सुविधा के लिए दो रूपों में एक होते हैं आपके मूल सोर और दूसरे होते हैं दीर्ग सोरू की संख्या कितनी है चार जिनका अध्येन मैं अभी आगी करता हूँ दीर्ग स्वरों की संख्या पूची जाए तो आप क्या बताएंगी साथ लेकिन संद्ध स्वरों की संख्या पूची जाए तो आपका उत्तर होगा चार ध्यान रखेगा मित्र एक बार फिर से हम देख लेते हैं सब ही स्वर पूछे जाए तो आपका उत्तर होगा 13 स्वरों की संख्या या स्वर कितने होते हैं या दो प्रश्ण पूछा जाए तो आपका उत्तर होगा 11 लेकिन इन स्वरों में मूल स्वर कितने होंगे तो आपका उत्तर हो जाएगा 4 और ई, उ, और रि आगे हम इनकी चर्चा अभी हम करते हैं दीर्ग सोरों की संख्या कितनी हो जाएगी साथ और संयुक्त सोरों की संख्या हो जाएगी चार चले मित्रों आगे हम इनके बारे में बात करते हैं लेकिन अगला प्रस्ण हमारे मन में यह बनता है मित्रों कि स्वर्टों हमारे पास 11 हैं लेकिन मात्राइं हम इनकी कितनी माने तो ध्यान दीजिये मित्रों चले हम देखते हैं मात्राओं की संख्या कितनी मानी गई है 10 इसमें आज वर्ण है उसकी मात्रा नहीं गिनी जाती है तो यहां अगर आ लगा है तो उसकी मात्रा यह होगी यदि अगर छोटी की है तो उसकी मात्रा इधर से लगेगी बड़ी की मात्रा होगी तो बाद में लगती है छोटाओ की मात्रा अगर लगाते हैं तो इसको अंदर घुमाना पड़ेगा बडाव की मात्रा अगर लगाया जाए तो इसको बाहर गुमाना पड़ेगा रीक की मात्रा नीचे लगती है एगर लगानी है मात्रा तो वहाँ हमको एक डंडी पारना है आएक की मात्रा अगर होगी तो हमें दो डंडी पारना है ओ की मातरा है तो दो डंडी नीचे लगाना होगा, एक उपर लगाएंगे, आउट लिखना है तो दो डंडी नीचे होगे, और दो डंडी या मातराइँ क्या होगी, उपर होगी तो इसलिए अगर देखा जाए एक, दो, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आठ, नौ, दस मात्रों की संख्या मित्रों कितनी हो जाएगी? दस ध्यान रखिएगा मित्रों अब ग्यारा हमत लगाना चुकी अ, मतलब छोटा अ की मात्रा जो है, यह दिखाई नहीं रेती है इसलिए मात्रों की संख्या कितनी मानी जाएगी? दस अब हम बात करते हैं कि इनको अध्यान करने के लिए कितने वर्गों में वर्गी कृत किया गया है तो सबसे पहली बात है कि उचारण समय के आधार पर अगर पूछा जाए कि किस वर्ग के उचारण करने में कितनी मात्रा का समय लगता है और अगला प्रशन है कि मुख द्वार कुलने के आधार पर सवर के कितने वेद हैं और जीव के प्रियोग के आधार पर सवर के कितने वेद हैं और ओश्ट की सित के आधार पर कितने वेद हैं मित्रों चले मैं आगे अभीन की चर्चा वहां करता हूँ येकिन चले मुझे आपको एक डायग्राम बना के दिखाना था कि इतने रूपों में हम हिंदी के सुरों का अध्यान करते हैं जो हमने एक प्रियास किया है और ये प्रियास मुझे आशा और उमीद है कि साइद आप लोगों को बेहतर लगेगा और इसे आप लोग लावाम मि होंगे चले मित्रों हम अगले चरण में चलते हैं अगर हम आप से पूछें कि किस वर्ण का उचारण अस्थान कौन सा होता है हलाकि जब मैं बेंजन पढ़ा दूंगा तो सुत्र के रूप में मैं आपके सामने बेहतर ढंग से प्रस्तूत करूंगा और वह आप तुरंत य अंजन का होगा और तीसरे व्याख्यान के रूप में हिंदी वर्ण माला में TGT में जितने प्रकार के कोश्चन आते हैं सारे प्रकार के कोश्चनों की हम चर्चा करेंगे ध्यान से देखेगा मित्रों बीच में छोड़के मत जाईएगा अगर हम कंठ से पूछें कौन कौन वर्ण होगा अ अ अ अ तालू से ओस्ट से मूर्दा से रे कंठ तालू ए आ ए कंठ ओस्ट ओस्ट ओ आ ओ नासिका से अच्छा ध्यान रखेगा कि नासिका से उचारन करते हैं हम अंग का बाकी सारे वर्णों का उचारन करते हैं हम मुख से और सिर्थ अंग का उचारन करते हैं हम नाक से जयान लखे मित्रों अब क्या है कि जब इन मात्राओं का प्रियोग किसी सब्द में कर दिया जाता है तो उस सब्द की जो मात्रा लगती है वो क्या कहलाती है चले मित्रों देखते है जैसे सब्द लिखा है राम राम में मात्रा हमको दिखाई देती है तो ध्यान डखिएगा ये जो कारांत कारांत लिखा है ये सारे स्वरों के अंत में लगेगा लेकिन जो इस सब्द के अंत मे भी कुसी को यहाँ जोड़ देंगे तो यह क्या बन जाएगा राम में मात्रा है औ की औकार लाम धेरा जोड़ दिया जाए तो क्या बन जाएगा मित्रों एक बार बोलके देखे अकारांट सावधानी की बिसे जरुवत है इसको ध्यान रखिएगा मित्रों क्योंकि इसे क्या बोलेंगे आ है इसलिए छोटा आ लगा दिये तो इसे बोलेंगे आकारांत है अगला प्रस्टन है अगला सब्द है मामा मामा में मात्रा कुम सी लगी है बड़ा आकी लगी है इसलिए इसको हम बोलेंगे तो क आकारांत सब में बोलना ही है वो बड़ा की मात्रा है तो इसलिए क्या बोलेंगे आकारांत अगला शब्द है हमारा रभी रभी में मात्रा हमारे सामने आती है इकी इसलिए इसे क्या बोलेंगे मित्रव आप लोग खुद बोलके दिखाओ इसे बोलेंगे इकारांत लिया हां अगले शब्द में बड़ी की मात्रा है तो उसे बोलेंगे इकारांत अगला शब्द है ये लगु लगु में छुटाउ की मात्रा है इसलिए क्या बोलेंगे कारांत तो सब में बोलना है लेकिन यहां उस्वर को लगा देंगे तो क्या बन जाएगा उकारांत अगला क्या है वधू वधू में क्या है बड़ाऊ है बड़ाऊ लगने के कारण इसको क्या बोलेंगे उ का रांत मात्री शब्द में क्या हो जाएगा री लगा है इसलिए क्या बोलेंगे री का रांत लड़के में लगा है ए इसलिए बोलेंगे इसको ए का रांत इस प्रकार से आ से लेकर आओ तक जो जो मात्राएं किसी सब्द के अंत में लगती हैं उन मात्राओं को जोड़कर कारांत बोल दीजिए वह मात्रा जो लिखी जाएगी वो आपके सामने आ जाएगी चले मित्रों सायद आपको यह चीज समझ में आ भी गई होगी मेरा पूर्ण विश्वास है और इसको एक बार दो चार सब्दों के साथ प्रियोग करके आप देखे लिए आपको तुरंत सारी चीजें समझ में आ जाएगी वैसे यही इसी प्रकार से सब्द जो अंत में लगते हैं मात्राएं उन्ही मात्राओं को लगा कर कारांत कारांत जोड़ दीजे और यह सब्द आपका बनता सला देगा चरे अब हम बात करते हैं अगले चरण के रूप में इनके वर्णमाला के भेदूं की चर्चाएं हम करें अब भेद क्या है उच्छारन समय तथा मात्रा काल तो किस वर्ण के उच्छारन करने में कितनी मात्रा लगेगी मित्रोप यह हमको देखना है और किस वर्ण के उच्छारन करने में कितना समय लगता है यह हमको देखना है दो आधार को लेकर हमने यहाँ पर यह डाइग्राम प्रस्तुत किया है हमें त्रोप सावधानी पूर्बत दिखेगा आपको सारी चीजे भी समझ में आ जाती है हम पहले लेते हैं उच्छारन समय के आधार पर स्वर के कितने भेद होंगे तीन कौन कौन से होंगे रश्व, देरग, पुलुत तो जिनके उच्छारन करने में कितना समय लगे कम समय लगे क्या कहलाएंगे रश्व, जिनके उच्छारन करने में आधिक समय लगे उसे बोलते हैं देरग स्वर तथा जिनके उच्छारन करने में सबसे ज़्यादा समय लगे उसे बोलते हैं पुलुत स्वर अच्छा अब लेकिन हम बात करते हैं सबसे पहले हरस्षवर की तो जिन सोरों के उचारण करने में मित्रों बिल्कुल कम समय लगे एक बार अभ्यास भी ट्राई करके देखेगा आपको खुद समझ में आ जाएगा कि जिनके उचारण करने में कम समय लगे उन्हें बोलेंगे क्या हरस्षवर अच्छा दूसरा अगला इनके हरस्षवर को हम किन किन नामों से जानते हैं तो अगला चरण हमारा है कि इन ही सोरों से अन्य सोरों का निरमार होता है इसलिए हम इनको किस नाम से जानते हैं मूलस्वर के नाम से भी जानते हैं चलो मितर एक बार देखते हैं कि आपको आया चलिए जिनकी उचारण करने में कम समय लगे उन्हें हरसो कहते हैं अच्छा इन ही शोरों से अन्न्न शोरों का निरमार होता है इसलिए नहीं बोलेंगे मूल सर इन सोरों का कभी बिनास नहीं होता है इसलिए क्या कहलाते हैं अक्षर अक्षर दो शब्दों से बना है एक है आ और दूसरा होता है च्षर आ एक उसर्ग है जिसका आर्थ होता है नहीं अच्छर का मतलब होता है विनास अर्थात जिस वर्ण को बिवहाजित करके उसे समाप्त ना किया जा सके वे क्या कहलाते हैं आक्छर लेकिन अच्छा आगे तोड़ा सा देखते हैं एक नाम इसका और है चुक्कि हमने यहाँ पर दो चीजों को लेकर इनका वर्गी खरण के आए तो मात्रा किस वर्ण के उचार्ण करने में कितनी मात्रा लगती है कितनी मात्रा का समय लगता है यह आपको ध्यान दखना है चले अब ध्यान दिजिए कि जैसे किसी भी वर्ण के समय के उचार्ण करने में कितनी मात्रा का समय लगता है तो इसका पैमाना होगा मित्रों जैसे एक सामान प्यक्ति है और वो कोई भी वस्तु देख रहा है वो एक बार अपनी आख को बंद करता है और फिर अपनी आख को पूर्व अवस्था में खोल देता है तो जितना समय लगता है उसके बंद करके खोलने में उसे हम बोलेंगे एक मात्रा काल उसे बोलेंगे एक मात्रा काल द्यान रखेगा मित्रो एक मात्रा काल से क्या तात्पर होगा कि एक सामाय ने मनों से कि आखें खुली हो उनसे कहा जाए कि अपनी आखें आसानी तरीके से बंद करके फूर्व अवस्था में खोल दिया जाए तो जितना समय लगेगा उसे हम ए मात्रा काल पहते हैं इसलिए हरस स्वर के उच्छारण करने में एक मात्रा का समय लगता है इसलिए इसका नाम क्या होता है एक मात्रिक स्वर भी इन्हें कहा जाता है अगला प्रश्ण बनता है कि इनकी संख्या कितनी है तो इनकी संख्या होगी मित्रों कितनी चार कौन कौन होगी जान रखें मित्रों इनकी संख्या कौन कौन होगी ठीक है मित्रों इसको एक बार दो बार तीन बार प्रयास करके देखेंगे आपको आसानी से समझ में आ जाए अच्छा लेकिन अगला प्रश्न है दीर्ग स्वर के बारे में हमको देखना है तो दीर्ग स्वर का मतलब है कि जिनकी उच्चारण करने में आधिक समय लगी वेवर्ण क्या कहलाएंगे दीर्ग स्वर अच्छा इनकी उचार्ण करने में दो मात्रा का समय लगता है इसलिए इनको किस नाम से जानेंगे दूई मात्रिक स्वर के नाम से जानते हैं लेकिन मित्तो इनकी संख्या कितनी है इनकी संख्या क्या हो जाएगी साथ तो कि स्वरों की संख्या ग्यारा मानी गई है उन ग्यारा में से चार स्वर मूल हो जाते हैं तो साथ स्वर जो बचते हैं वे दीर्ग स्वर कहलाते हैं अच्छा तो लेकिन इन दीर्ग सवरों को हम दो अरगों में वर्गी कृत करते हैं एक होगा मूल दीर्ग सवर और दूसरा होगा सईयुत दीर्ग सवर तो मूल दीर्ग सवर चलो देखते हैं कि क्या है इसमें जैसे आधन आ इसी को ही अगर दीर्ग बना दिया जाए एक ही मूल स्वर को दो बार बोल दिया जाए या दो गुना समय लगा कर बोल दिया जाए तो वह क्या बन जाता है मूल दीर्ग स्वर जैसे आ धन आ में जितना समय लगा उसको दो बार आ का समय लगा दिया जाए तो आ इसी प्रकार से इ धन इ बराबर इ उ धन उ बराबर उ आ इ उ एक बार मित्रों ध्यान से एक बार उच्छान करके देखे कि आ इ उ री में कम समय लगता है आ इ उ में समय थोड़ा सा ज़ादा लगता है अच्छा लेकिन इनको हम एक दूसरा रूप जो होता है सैयुक्त दीर्गस्वर के नाम से भी हम इने जानते हैं चले मित्रों हम इनको देखते हैं कैसे बनते हैं सैयुक्त का मतलब होता है कि जब दो बहिन स्वर एक में मिलकर कोई नया स्वर बना दें तो वह कहलाता है सैयुक्त दीर्गस्वर अब जैसे आधहन ए बराबर होता है ए आधहन ए बराबर आए आधहन उ बराबर ओ आधहन ओ बराबर आओ इसलिए इनकी संख्या कितनी हो जाती है चार तो सैयुक्त दीर्गस्वरों की संख्या कितनी हो जाएगी चार कौन कौन से ए आए ओ आओ के कवित्रों चलिए हम आगे चलते हैं अब जीव के प्रियोग के आधहार पर स्वर के कितने भेद होते हैं तेन भेद होते हैं पहला क्या होगा अग्रस्वर दूसरा क्या होगा मद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द करता है क्या कहलाएंगे अग्द्र स्वर जिनके उच्चारण करने में जीव का मद्य भाग कारे करता है उसे मद्य स्वर बोलेंगे तथा जिनके उच्चारण करने में जीव का पिछला हिस्सा कारे करता है उसे हम पस्च स्वर के नाम से जानते हैं चले मित्रों इसमें हम देखते हैं कि कौन वर्ण किसके अंतरगर आएगा तो उचारण करके देखें कि E-E-A-I इनका प्रियोग होता है जीव का अगरभागन के उचारण करने में लेकिन जीव का मद्ध भाग जो कारे करता है वो क्या वर्ण होगा और प्राया ही सुवन से गई बार प्रश्न पूछे गए हैं कि मद्ध स्वर क्या होगा तो ध्यान दखेगा मित्रों मद्ध स्वर बहुत बार प्रश्न पूछा गया है इसलिए इसको थोड़ा सा ध्यान से देखेगा और पश्ट्श जिनकी उचान करने में जीव का पिछला भाग कारे करता है, उसे क्या बोलते हैं पश्ट्वर? आ, उ, उ, ओ, आओ, सलेवित्रों में आगे चलता हूं तो ओस्ट की इस्थीत के यादहार पर सुर के कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं कितने भेद होंगे दो भेद होंगे कौन कौन होंगे पहला है आबृत्तमुखी दूसरा है बृत्तमुखी तो जिनके उचारण करने में ओष्ठ गोलाकार नहीं होते हैं वह क्या कहलाते हैं आबृत्तमुखी और जिनके उच्छारन करने में गोलाकार हो जाते हैं वोई कहलाते हैं बृत्तम के सलेमित्रों एक भार इसको अभ्यास करके देखा जाए जैसे आए के उच्छारन करने में आपका मुख जो है ओस्ट का जो भाग है वह गोलाकार नहीं होता है लेकिन आओ के उच्छारन करने में आपका ओस्ट जो है यह गोलाकार हो जाता है इसलिए इनको हम बोलेंगे बृत्तम की इनहें बोलते हैं आब बृत्तम की मित्रों आपको समझ में आ गया चलिए इसको देखते हैं हम लोग अगले चरण के रूप में अगला चरण होता है कि मुख द्वार खुलने के आदहार पर स्वर के कितने भेद होते हैं तो आपका उत्तर होगा कि इसके चार भेद होते हैं कितने भेद होते हैं मित्रों चार भेद होते हैं अच्छा होए कौन कौन वरन होंगे भेद पहला है विब्रेत दूसरा है अर्ध विब्रेत तीसरा है संब्रेत चोथा है अर्ध संब्रेत समध में आया मित्रों कितने वर्गों में वर्गी करित किया गया है चार कौन कौन से विब्रेत अर्ध विब्रेत संब्रेत अर्ध संब्रेत अच्छा विब्रेत का मतलब क्या होगा मित्रों एक बार इसको देखेगा कि विब्रेत मतलब है कि जिनके उचारन करने में मुखद्वार हमारा पूरा कुल जाए उसे बोलते हैं बेब्रित जैसे आ उचाण करके देखे मित्रो आ तो सायद आपको एही प्रयास में सफलता है ही मिली होगी कि मुख द्वार हमारा पूरा खुल रहा है लेकिन जिनके उचारन करने में मुख द्वार लगभग आधा ही खुले तो उसे हम क्या बोलेंगे मुख द्वार हमारा आधा खुलता है इसलिए इनको हम अर्ध विब्रित के नाम से जनते हैं अगला प्रश्न है हमारा कि हम संब्रित किसे कहें संब्रित मतलब होता है बंद होना लेकिन ध्यान रखेगा दोस्तों अगर बंद हो जाएगा मुख द्वार तो हम वरणों का उ इसके परिभासा होगी कि जिनके उचान करने में मुखद्वार लगभग आधा लगभग बंद हो आधा नहीं लगभग बंद हो वह क्या कहलेगा संब्रेद और जिनके उचान करने में मुखद्वार लगभग आधा बंद हो तो उसे बोलेंगे अर्ध संब्रेद तो देखे मित्रों एक बार उच्छान करके देखा जाए, आ, मुख पूरा कुल गया, इसलिए इनको क्या बोल देंगे, विब्रित, आ, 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 मुख हमारा लगभग आधा ही कुला है, इसलिए इनको हमने बुंद क्या नाम दिया, अर्ध, विब्रित, संब्रित का मतलब लगभग बंद है, तो क्या कोन बन होंगे, लगभग आप उच्छान करके समय आप देखे, प्रयास करके देखे, तो आपको यही समझ में आएगा, कि मुख द्वार लगभग बंद है, थोड़ा ही कुला मिलेगा, इसलिए इनको हम बोलेंगे, संब्रित इसमें आएंगे, अगला प्रश्न है, अर्ध संब्रित, का मतलब है, कि इनकी उच्छान करने में मुख द्वार आधा बंद होता है, जैसे आ, ए, ओ, इनकी उच्छान करने में लगभग मुख द्वार आधा बंद रहता है, आ, और, ओ, अच्छा, अब देखते हैं, हमारे पास, दो वर्ण ऐसे बचे थे सभी सुरूं की संक्याम ने बताया था तेरा लेकिन अभी तक जो मैं अध्यन करता है आया हूँ उसमें आपको दो वर्ण छोड़ दिया गया था दो वर्ण होते हैं अंग और तो इन दोनों को मिला के कहा जाता है आयोग वाह लेकिन इसमें वर्ण ह करें क्योंकि जब इनका प्रियोग हम किसी सब्द के निर्माड में करते हैं तो ये अपना मूल रूप स्वर का छोड़ कर ब्यंजन का रूप धारन कर लेते हैं इसलिए इनको साथ में रखने पर भी इनको गिंती गणना से बाहर रखा जाता है इसलिए सुरूं की संक्या 11 रही मानी जती है अच्छा एक स्वर हमारे पास और आता है जैसका नाम बोलते हैं आगत स्वर आगत मतलब कहीं से आया हुआ तो जो वरन हमारे यहां के नहीं है लेकिन जो हमारे यहां आ करके और हमारे भासा में प्रियोग होने लगे उनको हम आगत स्वर के नाम से जानते जैसे आ लिख देते हैं उसमे चंद्र लगा देते हैं लेकिर बिन्दी नहीं लगाते हैं तो यह होते हैं आगस्वर जैसे हम डक्टर आफिसर सब्द लिखते हैं जहां हम वो से उच्छाण करते हैं हंग्रेजी में वहां हम क्याप करेंगे आ का प्रियोग करते हैं लेकिन य हम इनको गिंती और गणना से बाहर रखते ही चले मित्रों तो ये हमने अभी तक प्रयास किया कि हिंदी वर्ण माला को एक बेहतर तरीके से आपके सामने प्रस्तुत किया जाए और इसको आप लोग एक बार दो बार इसको थोड़ा सा आसान तरीके से देखने का प्रयास तो आपको सफलता निश्चित मिलेगी और आपके सफलता ही हमारे लिए सबसे बेहतर परिणाम होगा लेकिन चलती चलते में थोड़ा सा देख लूँ कि अगर हम इतना चीज पढ़े हैं तो हम एक वर्ण से कितने प्रश्णों का निर्मार कर सकते हैं चले मित्रों सको ध्य दांग से देखिएगा हमने एक सब्सभय लिया मध्डा में और आसे हमारे पास वितने प्रश्ण बनेंगे वितने प्रयागे कितने प्र dipsनों का उत्त्र हमको कितनी तरीक से देना है यह अपको बहुत बहुततर तरीक से देखना आए त Representatives तो होती है लेकिन कभी कभी जए ज अब को पता है लेकिन स्वर में किस प्रकार का स्वर है यह हरस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्. तो कि इनके उचान करने बिलकुल कम समय लगता है ये मूल स्वर कहलाते हैं चुकि इनी स्वरों के योग से अन्य स्वरों का निर्माण कर लिया जाता है मूल स्वर कहला है इनका कभी बिनास नी चुकि इनको अबवर्गी विभाजित नहीं किया जा सकता है इसलिए इनका ना जीव का प्रियोग के आदहार पर स्वर के अज किसके अंतरगत आएंगे तो इनका उच्छान मद्धसवर जीव के मद्धभाग से होता है इस रही इनका नाम क्या होगा मद्धसवर लेकिन यहाँ अगर पूछा जाए कि वोष्ट की सिद्के आदहार पर इनकी क्या किस्रेणी में रखेंगे तो इनके उच्छारन करने में वोष्ट गोलाकार नहीं होते हैं अच्छा अगला प्रश्ण होता है कि मुख द्वार खुलने के आधार पर इनको किस्रेणी में रखा जाए तो इनको हम अर्ध विबृत किस्रेणी में रखते हैं चुकि आधा मुख द्वार खुलता है अच्छा अगला इनका उच्छारन कहां से होता है कंठ से और इनके उच्छारन जब इनका प्रियोग किसी सब्द के अंत में कर दिया जाता है तो ये क्या कहलाते हैं आकारांत चलिए वित्रों आज मैंने बेहतर से बेहतर तरीके से हिंदी उगर्ण माला क प्रस्तुत करने का प्रियास किया है ये पहला वीडियो है आपके भासा ब्याकरण के लिए लेकिन ध्यान डखना अभी हम आपको हिंदी वर्ण माला में अभी हमने स्वर की चर्चा किया है अगले चरण में हम ब्यंजन की चरचा करेंगे और ब्यंजन के बाद जब हम पूरे वरण माला का देहन कर लेंगे तो हम प्रश्णों की प्रकृत पर चरचा करेंगे कैसे कैसे प्रश्ण हमारे TGT में आते हैं उनको कितने ट्रिक की ड्हंग से हम लोग उसको आसानी से बेहतर तरीके से हल करने का प्रयास करेंगे से लिए दोस्तों सुवसंध्या आज हम सब लोग यहीं करें जैहिन जैवाद